देखो बेटा, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि ट्वेल्व के स्क्वायर और थर्टीन के स्क्वायर के बीच में कितने नंबर्स लाई करते हैं। इसका पहले तो मतलब समझो, मतलब है ट्वेल्व के स्क्वायर और थर्टीन का square, twelve twelve are one forty four, thirteen का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन। ये कह रहे हैं बीच में कितने तुम्हारे नंबर्स आएंगे, तुम्हें बीच में नंबर्स काउंट करके बताने। तो अब ये तो भाई मुश्किल हो जाएगा। हम क्या करेंगे, एक ट्रिक लगाते हैं। क्या ट्रिक है, छोटा नंबर प्लस ये जो नेक्स्ट नंबर है, ठीक है, दोनों को ऐड करके उसमें माइनस वन कर दो, सिंपल। ये कितना हो जाएगा twenty five, twenty five minus one हो जाएगा ट्वेंटी फोर। इसका मतलब इन दोनों के बीच में ट्वेंटी फोर नंबर्स आ रहे होंगे, ठीक है। अगला देखो तुम उसी तरीके से, ये है ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर और ट्वेंटी सिक्स के सॉरी थर्टी सिक्स के स्क्वायर के बीच में कितने नंबर्स आ रहे होंगे, ठीक है। तो तुम क्या करो, अच्छा सॉरी ट्वेंटी सिक्स है, तुम क्या करोगे, हम ट्वेंटी फाइव छोटा नंबर प्लस बड़ा नंबर माइनस वन, ठीक है, सिंपल। ये कितना हो जाएगा वन, वन इधर, ये हो जाएगा four five, fifty one minus one हो जाएगा फिफ्टी। यहाँ पे तुम्हारे पास फिफ्टी नंबर्स आ रहे होंगे बीच में, ठीक। अब देखो लास्ट है तुम्हारे पास नाइन्टी नाइन के स्क्वायर और हंड्रेड के स्क्वायर के बीच में कितने नंबर्स आ रहे होंगे। क्या करोगे, ninety nine plus hundred minus one, ठीक है, ये कितना हो जाएगा वन नाइन्टी नाइन, ठीक, minus one one ninety eight. तो यहाँ पे बीच में तुम्हारे पास one hundred and ninety eight numbers आ रहे होंगे। यहाँ पे तुम्हारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाती है, एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन। बच्चों वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कर देना। बहुत दिल से तुम लोग को पढ़ा रही हूँ, ठीक है। Thank you for watching Braino Solutions.